Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारी Hornbill बुक की poem which is the voice of the rain by Walt Whitman. अब इस Chapter का explanation और सब समरी एक्सप्लेन करने से पहले मैं सबसे पहले आपको इस टाइटल को समझाना चाहूँगी। ये टाइटल है the voice of the rain. अब वॉइस किसकी होती है? इंसानों की आवाज़, जो मुंह से निकली हुई आवाज़ होती है वो वॉइस कहलाती है, तो वो ह्यूमन बींग्स की होती है। लेकिन यहाँ पे बोला गया है the voice of the rain. Rain का क्या होता है? रेन का होता है साउंड, जिसकी बारिश की बूंदों के अर्थ पे गिरने का जो आवाज़ निकलती है उसे हम कहते हैं साउंड। लेकिन वॉइस ह्यूमन कंटेक्स्ट में यूज़ होती है, जब इंसानों के मुंह से निकली हुई कोई आवाज़ होती है उसे हम कहते हैं वॉइस। लेकिन पोएट ने यहाँ बोला है the voice of the rain, यानी रेन क्या है? कोई नॉन लिविंग थिंग है, कोई इनह्यूमन चीज़ है, नॉन लिविंग चीज़ है, और उसके साथ क्या किया गया है? ह्यूमन कॉन्टेक्स्ट जोड़ा गया है, यानी कोई ह्यूमन क्वालिटी जोड़ी गई है। रेन एक नॉन लिविंग थिंग और उसके साथ क्या जोड़ा गया है? ह्यूमंस की क्वालिटी, यानी उनकी वॉइस जो कि रेन के साथ उन्होंने जोड़ी गई। तो यहाँ पे जो टाइटल है वहीं पर ही एक लिटरेरी डिवाइस पोएट ने यूज़ किया है which is personification. तो इस पोएम में और इस टाइटल में पोएट ने क्या यूज़ किया है? पर्सोनिफिकेशन नाम का लिटरेरी डिवाइस यूज़ किया है, यानी जब कोई नॉन लिविंग चीज़ से आप कोई ह्यूमन क्वालिटी को कंबाइन करते हो उसे हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। अब अबाउट द पोएट, अब सबसे पहले हम पोएट के बारे में समझेंगे कि पोएट कौन थे, और ये करना इसलिए इंपॉर्टेंट होता है ताकि हम कनेक्ट कर पाएँ पोएम से कि पोएट के माइंड में ऐसा क्या था जो उसने ये पोएम लिखी। तो इसलिए पोएट के बारे में पहले थोड़ा सा पढ़ेंगे। Walter Whitman was an American poet, essayist and journalist. वो एक अमेरिकन पोएट थे, यानी पोम्स लिखते थे, एसेइस्ट थे, यानी बहुत सारे एसेज भी लिखे उन्होंने, एंड जर्नलिस्ट यानी न्यूज़ न्यूज़ कंपनी में जर्नलिस्ट भी हैं। Whitman is among the most influential poets and is often called as the father of free verse. तो ये बहुत इन्फ्लुएंशियल पोएट हैं, यानी बहुत सारे लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं, और उसके बाद ये किस नाम से जाने जाते हैं? Father of free verse. Free verse यानी बहुत सारा राइम्स और बहुत सारा पोएटिक लिटरेरी डिवाइसेस ये यूज़ कम करते हैं, राइमिंग कम यूज़ करते हैं अपनी पोम्स में। फ्री वर्स यानी फ्री लैंग्वेज में अपनी पूरी पोम को लिखते हैं। He was born on 31st May 1819 in West Hills, New York, United States, and he died on 26 March 1892 in Camden, New Jersey, United States. The poems, these are some list of poems which he has written, which are Leaves of Grass, Song of Myself, O Captain, My Captain. तो ये सारी इंपॉर्टेंट और ये सारी फेमस कुछ पोम्स हैं which he has written.
अबाउट द पोम, अब पोम के बारे में मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ एक्सप्लेन करती हूँ। पोम का जो टाइटल है वो पर्सोनिफिकेशन में लिखा गया, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब ये जो पूरी पोम है ये कॉन्वर्जेशन है, यानी बातचीत है। किसके बीच में? पोम के बीच में, पोएट के बीच में सॉरी, और रेनफॉल के बीच में। जो पोएट है वो रेनफॉल से बातचीत कर रहे हैं, कुछ कॉन्वर्जेशन कर रहे हैं। तो पोएट और रेनफॉल के बीच में कुछ कॉन्वर्जेशन चल रहा है। पोएट जो है वो रेनफॉल से कहते हैं हु आर यू, तुम कौन हो। तो पोम क्या उसको आंसर करती है। अब पोम आंसर करती है, यानी पोम अपनी वॉइस में बताती है कि मैं कौन हूँ। तो अगेन वहाँ पे भी पर्सोनिफिकेशन यूज़ किया है, यानी किसी इनह्यूमन चीज़ से किसी ह्यूमन कॉन्टेक्स्ट को, किसी ह्यूमन क्वालिटी को कंपेयर किया है। तो पोम अपना आंसर देती है और पोम बताती है कि I am the poem of the earth. अब पोम बोलती है कि मैं तो अर्थ की पोम हूँ, अर्थ की कविता हूँ, ये पूरा वो बताती है। ऑल्सो अपनी पूरी जर्नी बताती है। जर्नी बताती है यानी कि कैसे वो धरती की, धरती उसकी जो, अ, बर्थ प्लेस है, जहाँ से वो ओरिजिनेट होती है, जहाँ से वो चालू होती है, और कैसे पूरा ट्रैवल करके वापस अपनी बर्थ प्लेस पर आती है, वो पूरी जर्नी वो एक्सप्लेन करती है। इस चैप्टर में हमने, हम एक, इस पोम में हम एक कॉन्सेप्ट समझेंगे जो हमने, अ, हमारे बचपन की साइंस क्लास में समझा है, which is about water cycle. हम जब छोटे थ-, छोटे होते हैं थर्ड फोर्थ क्लास में, जो हम वाटर साइकिल के बारे में पढ़ते हैं हमारे साइंस सब्जेक्ट में, वो हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। अब वाटर साइकिल में क्या होता है, वाटर साइकिल में जो वाटर होता है वो अर्थ से इवेपोरेट होके जाता है, पूरा स्काई से ट्रैवल करके वापस रेनफॉल के फॉर्म में अर्थ पे आता है। तो उसी को, उसी साइंस के कॉन्सेप्ट को इंग्लिश में कन्वर्ट करके ब्यूटीफुली एक पोम में, अ, कन्वर्ट करके हमें यहाँ पोएट ने एक्सप्लेन किया है। और वो पूरी पोम अपनी जर्नी बता रही कि कैसे वो ओरिजिनेट होती है अर्थ से और वापस अपनी बर्थ प्लेस, अपने अर्थ पे वापस रेन के फॉर्म में आती है। तो ये पूरी जर्नी जो है वो पोम, जो रेनफॉल है वो पोएट को एक्सप्लेन कर रही है। The poem The Voice of the Rain is written by Walt Whitman. It is a conversation between the poet and the rain. The rain explains its eternal journey in the birthplace, in its birthplace that is Earth, to the poet. और अर्थ जो है, जो धरती है, ये रेन की बर्थ प्लेस है, यानी यहीं से वो चालू होती है, यहीं से वो शुरू होती है और वापस यहीं पर आती है। तो इसी जर्नी को वो पूरा एक्सप्लेन करती है पोएट को। अब पोम का explanation स्टार्ट करने से पहले हम ये वाटर साइकिल की इमेज को देखेंगे और इसमें जो वाटर साइकिल, जो रेन का पूरा प्रोसेस है ये समझेंगे, क्योंकि अगर हमें ये समझ में आ गया दैट मीन्स हमें पूरी पोम समझ में आ गई। और क्योंकि ये इसी जर्नी को उसने एक्सप्लेन किया है, बस साइंस की कॉन्सेप्ट को इंग्लिश में ब्यूटीफुल लाइंस को ऐड करके एक कविता बना के, एक पोएम बना के एक्सप्लेन करा गया है। तो ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये वाटर साइकिल की इमेज है। अगर याद आ रहा होगा तो थर्ड क्लास में हमको एक क्वेश्चन आता था व्हाट इज़ वाटर साइकिल, और इसके साथ हमको लेबल करना है उसका डायग्राम और उसको एक्सप्लेन करना है। तो बस, बस वही चीज़ है।
ये जो वाटर साइकिल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं वाटर बॉडीज है। वाटर बॉडीज यानी कि लेक्स, रिवर्स, सीज, पॉन्ड्स, ये सारी चीज़ों को हम वाटर बॉडीज कहते हैं। तो ये जो वाटर बॉडीज हैं यहाँ, और यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, सन दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पूरा लैंड दिख रहा है। ये वाटर बॉडी है, इतना इतना पोर्शन वाटर बॉडी है, और जितना ये पोर्शन है ये क्या है, ये लैंड का पोर्शन है, यानी पूरी धरती है, पूरी ज़मीन जहाँ पे ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, ये सब है। और ये जो दिख रहा है आपको, ये जो एरिया, ये नीचे का जो एरिया है वो सॉइल है, और यहाँ पे अंडर वाटर पूरा पानी, ग्राउंड वाटर पूरा पानी इकट्ठा होता है, यानी कि पूरा वहीं पे जमा होता है। अब क्या होता है, जब सन की धूप आती है, जब सन की रेस पड़ती है, कहाँ पड़ती है, अर्थ पे भी, पूरी लैंड पे भी, यानी कि और पूरे वाटर पे। तो क्या होता है, जब सबसे पहले धूप पड़ती है वाटर पे तो क्या होता है, पानी गर्म हो जाता है, पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। और यही धूप लैंड पे भी पड़ती है तो लैंड भी बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। अब जब पानी गर्म होता है तो जो वाटर वेप, जो पानी होता है वो ट्रैवल करके ऊपर की तरफ जाता है in the form of water vapour, in the form of water vapour. Water vapour किस, क्या स्टेट होता है वाटर वेपर का, ये गैस फॉर्म में होती है, it is in the gaseous state, यानी गैस फॉर्म में होती है। तो वो ये बता रहे हैं कि जब सन की तेज़ धूप पड़ती है पानी पे, किसी भी लेक पे, रिवर पे, सी पे, तो पानी ऊपर की तरफ इवेपोरेट होता है। इस पूरी प्रोसेस को इवेपोरेशन कहते हैं, जिसमें पानी इवेपोरेट होके ऊपर की तरफ जाता है, यानी वाटर वेपर बन के ऊपर जाता है। और ये उसमें, और जब ये ऊपर की तरफ स्काई की तरफ जाता है तो ये गैसियस फॉर्म में होता है, यानी कि गैस फॉर्म में होता है। ये ऊपर की तरफ जाता है और जब एक हाइट पे आके, एक लिमिटेड पॉइंट पे आके जब ये वाटर वेपर्स कूल डाउन होते हैं, थोड़े से ठंडे हो जाते हैं, तो ये क्या बनना स्टार्ट हो जाते हैं, क्लाउड्स। ये क्लाउड्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं और क्लाउड्स बनते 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 ये लिक्विड स्टेट में आ जाते हैं। तो गैस फॉर्म से जब लिक्विड स्टेट पे बनते हैं तो इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं कंडेंसेशन। ठीक है, नीचे से इवेपोरेट हुए, वाटर बॉडी से इवेपोरेट हुए, ऊपर स्काई की तरफ गए वाटर वेपर्स। अब वाटर वेपर्स एक हाइट पे जाके थोड़े ठंडे हो जाते हैं एंड वो क्या बनना स्टार्ट होते हैं, क्लाउड्स बनना स्टार्ट होते हैं। और जो क्लाउड्स होते हैं इसी लिक्विड स्टेट में बन, बनते हैं। तो जो गैस से लिक्विड में जब कन्वर्ट होते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन। अब जो एक्स्ट्रा पानी है वो क्या बन जाता है, वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाता है और यहाँ पे जाके बारिश के फॉर्म में नीचे आता है या स्नो के फॉर्म में नीचे वापस धरती पर आता है। तो इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं प्रेसिपिटेशन। तो सबसे पहले क्या हुआ, इवेपोरेशन हुआ, यानी कि पूरा पानी जो है वो गर्म हुआ सन की हीट से और वाटर वेपर के फॉर्म में गैसियस स्टेट में ऊपर गया और एक पॉइंट पे जाके कूल डाउन हुए ये वाटर वेपर्स और क्या बन गए, क्लाउड्स बन गए। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं कंडेंसेशन।
अब जो एक्स्ट्रा पानी है जिससे क्लाउड नहीं बना वो कहाँ जाता है वापस? वापस नीचे आता है रेनफॉल, यानी बारिश के फॉर्म में नीचे आता है, या स्नो बन के या बर्फ़ के गोले ओले जो गिरते हैं हम जो कहते हैं वो उन सब के फॉर्म में नीचे आता है। उस प्रोसेस को हम कहते हैं प्रेसिपिटेशन। अब यहाँ पे एक पॉइंट और दिया है विच इज ट्रांसपिरेशन। अब ट्रांसपिरेशन और इवेपोरेशन में सिर्फ एक ही डिफरेंस है कि इवेपोरेशन में सी, वाटर, लेक्स जितनी भी वाटर बॉडीज होती हैं वहाँ से पानी इवेपोरेट होकर ऊपर की तरफ स्काई में जाता है, लेकिन ट्रांसपिरेशन के प्रोसेस में लैंड पे गर्म, लैंड गर्म होता है। सन की हीट से क्या गर्म होता है? लैंड। और लैंड पे क्या होता है? ट्रीज, प्लांट्स, लीव्स, उनके ऊपर जितने भी वाटर ड्रॉपलेट्स लगे रहते हैं या रूट्स में या ऊपर ऊपर जितना पानी होता है वो पूरा एवेपोरेट होके ट्रीज से जाता है, यानी प्लांट्स से चले जाता है। जितना पानी हम प्लांट्स को बोलते हैं ना कि आज पेड़ सूख गया है, हमने तो पानी डाला था वो तो होना ही चाहिए, फिर पेड़ कैसे सूख गया? वो ऐसे सूखा क्योंकि हीट जब आई सन की तो उसने क्या, वहाँ से जो पानी होगा रूट्स में, सॉइल में जो भी पानी था वो सारा क्या हुआ, इवेपोरेट होके ऊपर चले गया। जब जब लैंड से या जब प्लांट्स से, जब ट्रीज से पूरा पानी इवेपोरेट होके ऊपर जाता है तो उस चीज़ को हम ट्रांसपिरेशन कहते हैं। और जब वाटर बॉडीज से वाटर वेपर्स के फॉर्म में ऊपर जाता है तो उसे हम इवेपोरेशन कहते हैं। इसको ट्रांस इवेपोरेशन भी कहते हैं क्योंकि इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन एक ही चीज़ है, यानी कि इन इन दोनों कॉन्सेप्ट्स में इवेपोरेशन हो रहा है, यानी वाटर वेपर्स ऊपर की तरफ जा रहे हैं और बस यहाँ पे वाटर के थ्रू जा रहा है और यहाँ पे लैंड के थ्रू जा रहा है। अब यहाँ पे एक पॉइंट और आता है पर्कुलेशन। पर्कुलेशन यानी कि जब अंदर ही अंदर ग्राउंड वाटर में जो अंदर अंडर द सॉइल जो ग्राउंड वाटर ट्रैवल होके वापस पानी में मिल जा रहा है और यहाँ से पानी ऊपर इवेपोरेट हो रहा है तो इसको भी हम पर्कुलेशन कहते हैं। तो ये पूरी वाटर साइकिल है जिसमें जो कि एक कंटिन्यूस वाटर साइकिल है, यानी कि इवेपोरेशन हुआ, ऊपर क्लाउड्स बने, फिर वो एक्स्ट्रा पानी जो था वो बारिश के फॉर्म में नीचे आया, फिर ग्राउंड वाटर में गया, धरती पे आया, फिर वापस ज्वाइन हो गया वाटर बॉडीज में और फिर ऊपर गया। तो ये जो है वाटर साइकिल ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये डे एंड नाइट चलती रहती है और कभी रुकती नहीं है। तो इसी जर्नी को जो अर्थ से शुरू हो रही है और वापस घूम फिर के वापस अपनी अर्थ पे, अपनी बर्थ प्लेस पे आ रही है बारिश, उसी पूरी जर्नी को ये जो रेनफॉल है वो एक्सप्लेन कर रही है पोएट को। तो आइए स्टार्ट करते हैं explanation ऑफ द पोम। अब पोम एक्सप्लेन करने से पहले एक चीज़ बता दूं एज अ टिप आपको कि इस पोम में कुछ वर्ड्स जो हैं वो as an archaic words use हुए हैं। आर्केइक वर्ड्स, ये आर्केइक की स्पेलिंग होती है, आर्केइक वर्ड्स। अब आर्केइक वर्ड्स को हम एक और नाम से जानते हैं जिनको हम बोलते हैं ओल्ड फैशन्ड वर्ड्स, यानी बहुत पुराने ज़माने में सदियों सालों पहले जो इंग्लिश में कुछ वर्ड्स यूज़ होते होंगे वो अब चेंज हो गए। तो पुराने ज़माने के जो इंग्लिश वर्ड्स होते हैं जो अब ऑब्सोलीट हो चुके हैं, जिन्हें अब कोई यूज़ नहीं करता, उन्हें हम आर्केइक वर्ड्स यूज़ बोलते हैं। तो कुछ आर्केइक वर्ड्स जो हैं वो पोएट ने इस पोम में यूज़ किए, तो वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे।
Okay, and who art thou, said I to the soft falling shower. तो अब जो पोएट है और जो रेनफॉल है उनकी जो कॉन्वर्जेशन है, बातचीत है, वो यहाँ से अब स्टार्ट होती है। पोएट पूछ रहे हैं रेन से, हु आर्ट दाउ। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे कुछ आर्केइक वर्ड्स यूज हुए, तो ये वही है archaic words. Who art thou को अगर हम देखें, ये एक पुरानी ओल्ड फैशन की इंग्लिश लैंग्वेज है जिसको अब चेंज करके लोग क्या बोलते हैं, हु आर यू। तो आर्ट को पहले जो बोल, पहले आर्ट बोला जाता था जिसको अब आर बोलते हैं, और पहले बोला जाता था दाओ जिसको अब बोलते हैं यू। तो ये आर्केइक वर्ड्स हैं, यानी कि ओल्ड फैशन वर्ड्स हैं जो पोएट ने यहाँ पे यूज किए हैं पोएम में। तो पोएट कह रहे हैं रेनफॉल से, हु आर्ट दाउ, यानी हु आर यू, तुम कौन हो। सेड आई, आई कौन, पोएट बोल रहा है। किसको बोल रहा है, to the soft falling shower. To the soft falling shower यानी रेन को, सॉफ्ट फॉलिंग शावर यानी कि रेन, यानी कि जो शावर है, बारिश है, उसको पोएट क्या कह रहा है, रेन। रेन को क्या बोल रहा है पोएट, शावर। तो बस वो ही पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो, ये आए मतलब ये पोएट पूछ रहे हैं, और किसको पूछ रहे हैं, सॉफ्ट फॉलिंग, फॉलिंग शावर को। Which strange to tell gave me an answer as here translated. जब मैंने पोएट ने यानी कि पूछा रेनफॉल से कि तुम कौन हो, तो उसने स्ट्रेंजफुली मुझे आंसर दिया, मेरी इस बात का मुझे रिप्लाई किया। ये बहुत स्ट्रेंज चीज़ हुई, बहुत अजीब चीज़ हुई कि रेनफॉल ने मुझे आंसर दिया। एज here translated, और उसने जो आंसर दिया वो पोएट अब आपको यहाँ ट्रांसलेट करके बता रहे हैं। उसने बोला रेनफॉल ने, I am the poem of earth, मैं अर्थ की पोम हूँ, मैं अर्थ की कविता हूँ। Said the voice of the rain, किसने बोला, रेन की वॉइस ने, साउंड ने नहीं, वॉइस ने जो ह्यूमंस की होती है। Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. अब एटर्नल मतलब नेवर एंडिंग, जो कभी खत्म नहीं होता, और इम्पैल्पेबल मतलब which can not be described, touched but only felt, जिसको आप कभी डिस्क्राइब नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, बस फील कर सकते हो, उसे कहते हैं इम्पैल्पेबल। तो यहाँ वो पोएम बोल, रेनफॉल बोल रही है कि इटर्नल, मैं I rise, eternal I rise मतलब मैं राइज करती हूँ, ऊपर की तरफ जाती हूँ, स्काई की तरफ जाती हूँ, और इटर्नल यानी नेवर एंडिंग, हमेशा जाती हूँ, फिर वा-, नीचे आके वापस फिर ऊपर जाती हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो वाटर साइकिल है ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, यहाँ से चालू हुआ, फिर यहाँ गया, फिर नीचे आई रेन, फिर यहाँ पे आई, फिर वापस यहाँ आई। सो ये जो पूरी प्रोसेस है ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये रुकती नहीं है, डे एंड नाइट चलती रहती है। तो बस वही चीज़ बोल रही है रेन कि इटर्नल आई राइज, ऊपर की तरफ मैं जाती हूँ और नेवर एंडिंग हमेशा जाती हूँ।
इम्पैल्पेबल यानी मैं जब ऊपर जाती हूँ तो मैं किसके फॉर्म में जाती हूँ? वाटर वेपर के फॉर्म में जाती हूँ। वाटर वेपर यानी गैस फॉर्म में ऊपर जाती हूँ। तो आप मुझे देख नहीं सकते, आप मुझे टच नहीं कर सकते, आप सिर्फ मुझे फील कर सकते हो। कैसे फील कर सकते हो? जब मैं बारिश के फॉर्म में नीचे आऊंगी तब आप मुझे फील कर पाओगे। Out of the land and in the bottomless sea. अब जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे समझाया था कि जो इवेपोरेशन हो रहा है, यानी कि जो वाटर वेपर्स ऊपर की तरफ जा रहे हैं, वो जब पानी के थ्रू जाते हैं तो उसको इवेपोरेशन बोलते हैं। और लैंड यानी प्लांट की लीव्स के थ्रू और प्लांट्स में से जब पानी निकल के ऊपर तरफ इवेपोरेट होता है तो उसको ट्रांसपिरेशन कहते हैं। तो एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पर भी रेन ने बोली है। उसने कहा है कि जब मैं ऊपर की तरफ जाती हूँ, नेवर एंडिंग यानी कंटिन्यूस जाती हूँ, इम्पैल्पेबल यानी मुझे कोई देख नहीं सकता, मुझे कोई टच नहीं कर सकता, बस मेरे प्रेजेंस को फील कर सकता है। और कहाँ से जाती हूँ? लैंड से, यानी ट्रांसपिरेशन के through. And the bottomless sea, sea से, सी के थ्रू जाती हूँ यानी कि वाटर बॉडी से। अब सी को यहाँ पे क्या बोला उसने? बॉटमलेस सी। अब सी बॉटम मतलब जब किसी चीज़ का कोई बेस नहीं होता, बॉटमलेस यानी जब किसी चीज़ का कोई बेस यानी कोई फर्श नहीं होता। अब सी बहुत डीप है ये हमने माना, लेकिन कहीं ना कहीं एक जगह तो होती होगी जहाँ वो बॉटम होता होगा, जहाँ पे उसका बेस होता होगा। तो यहाँ पे उसने थोड़ा बड़ा चढ़ा के पोम में बता रही है रेन कि बॉटमलेस सी यानी इतना डीप सी से मैं गई हूँ। कहाँ गई हूँ? राइज, ऊपर की तरफ गई हूँ, आकाश की तरफ। अपवर्ड टू द हेवन, अब ये ऊपर की तरफ गई, कहाँ से गई? लैंड से और बॉटमलेस सी। लैंड से यानी प्लांट्स के थ्रू और सी यानी वाटर बॉडीज के थ्रू एवेपोरेट होके वाटर वेपर के फॉर्म में ऊपर गई। और कहाँ गई? स्काई में। तो स्काई को उसने बोला अपवर्ड टू हेवन, यानी हेवन यानी आसमान में गई हूँ, यानी कि आ-, आकाश की तरफ गई हूँ, जहाँ पे क्या है? स्वर्ग है, ऊपर स्काई की तरफ गई हूँ। वेंस वेगली फॉर्म्ड, अब अगेन यहाँ पे एक आर्केइक वर्ड यूज हुआ है। वेंस मतलब वेयर, कहाँ। तो वेंस जो है ये एक ओल्ड फैशन वर्ड है, ऑब्सोलीट वर्ड है, पुराने ज़माने में यूज़ किया जाता था और जिसको अब किस क्या बोलते हैं हम? वेयर। तो वो बोल रही है whence vaguely formed. Vaguely formed यानी नॉट क्लियर, जो चीज़ हमें क्लियर नहीं दिखती। तो जब मैं ऊपर गई, जहाँ मैं ऊपर गई वहाँ मैं वेगली फॉर्म हो गई, यानी नॉट क्लियरली फॉर्म हो गई। तो जब वो ऊपर गई थी तो वो क्या बनी थी? वो क्लाउड्स बन गई थी। तो क्लाउड्स कैसे होते हैं? अनक्लियर होते हैं, दिखते नहीं हैं, यानी कि ऐसे कॉटन जैसे दिखते हैं, तो बहुत क्लियर, क्लियरली हमको नहीं दिखते, बस दिखते हैं कि हाँ भाई क्लाउड्स हैं। तो वो जब वो कह रही है कि जब मैं ऊपर गई तो मैं ऊपर जब गई तो मैं वेगली बन गई, यानी कि मैं क्या बन गई? मैं क्लाउड्स बन गई ऊपर जाके।
ऑल टुगेदर चेंज्ड, यानी चेंज हो गई। जब नीचे से गई थी तो वाटर वेपर के फॉर्म में गई थी। किसके फॉर्म में गई थी जब ऊपर गई थी? जब ऊपर गई थी तो डब्ल्यू वी यार, यानी कि वाटर वेपर मैंने अभी शॉर्ट में लिख दिया है। मैं वाटर वेपर के फॉर्म में ऊपर गई थी और पूरी चेंज होके क्या बन गई? क्लाउड्स बन गई। मैं क्लाउड्स बन गई, यानी मैं पूरी चेंज हो गई ऊपर जाके। येट द सेम, वो कह रही है चेंज तो हो गई लेकिन फिर भी मैं वही हूँ, मैं वही सेम वही रेन के पानी के ड्रॉप्स हूँ। यानी नीचे से मैं वाटर वेपर पानी से गई थी वाटर वेपर बन के और ऊपर जाके क्लाउड्स बन गई, लेकिन येट द सेम चेंज तो हो गई हूँ, दिखने में तो अलग दिख रही हूँ लेकिन मैं हूँ वही पानी की बूंद, वो हूँ वही रेनफॉल ही, मैं वही सेम चीज़ हूँ मैं, क्योंकि जब मैं नीचे आऊँगी तो मैं वापस से रेन बन के ही आऊँगी, तो मैं दिख भले चेंज रही हूँ, गई ऊपर वेपर के फॉर्म में थी, क्लाउड बन गई, लेकिन हूँ मैं वही पानी की बूंद यानी rainfall. I descend to lave the droughts. Descend का मतलब क्या होता है? कम डाउन। जब आप नीचे की तरफ आते हो तो यानी कि आप डिसेंड हो रहे हो। लेव यानी वॉश करना या बेद, जब आप किसी को कुछ धो रहे हो या किसी को कुछ गीला करके नहला दे रहे हो आप, तो आप उसको, उसको कहते हो लेव। तो वो कह रही है फिर मैं नीचे आती हूँ। अगेन यहाँ के अगर हम वाटर साइकिल के प्रोसीजर पे देखें तो अब यहाँ पे उसने अपना फॉर्म चेंज कर दिया क्लाउड्स बन के और अब नीचे आ रही है, यानी डिसेंड हो रही है। और वो क्या बोल रही है, आके ही मैं नीचे लेव करती हूँ, यानी वॉश करती हूँ ड्रॉट्स को। ड्रॉट्स यानी वो जगहें धरती पे जो सूखी पड़ी हैं, जहाँ बारिश नहीं हो रही, जहाँ पानी नहीं है। तो जब मैं नीचे आती हूँ यानी मैं क्या बन के आ रही हूँ, रेनफॉल बन के नीचे आ रही हूँ। उस वक्त मैं सारी सूखी जगहों को धो दे रही हूँ, पूरा वॉश कर दे रही हूँ, वो ये बोल रही है। और इसके साथ और ड्रॉट्स के साथ और क्या-क्या वॉश कर रही हूँ, एटमीज को वॉश कर रही हूँ, dust layers of the globe को वॉश कर रही हूँ। एटमीज यानी कि स्मॉल पार्टिकल्स, बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स। तो वो कह रही है जब मैं नीचे आती हूँ, यानी जब मैं रेनफॉल बन के, बारिश बन के जब मैं नीचे आती हूँ अर्थ पे, तब एटमीज को भी धो देती हूँ, यानी कि इतने छोटे-छोटे पार्टिकल्स, छोटे से छोटे जो दिखते भी नहीं है, उन सबको धो देती हूँ, वॉश कर देती हूँ। Dust layers of the globe, पूरी ग्लोब, पूरी धरती पे जहाँ जहाँ धूल मिट्टी गंदगी है, डस्ट है, उन सबको मैं क्या कर देती हूँ, साफ कर देती हूँ, प्योर कर देती हूँ और सुंदर बना देती हूँ। And all that in them without me were seeds only latent unborn. अब यहाँ पे पोएट बता रहे हैं एक सीड की बात, यानी कि पोम, यानी कि रेनफॉल के लिए कि वो सारी चीज़ें जो मेरे बिना सिर्फ सीड्स हैं, लेटेंट यानी हिडन या बरीड, तो जो सारी चीज़ें मेरे बिना सीड्स हैं, यानी कि जो छोटे छोटे सीड्स जो सॉइल में अंदर बरी किए हुए हैं, अंदर गड़े हुए हैं, और उनको पानी की ज़रूरत है ताकि वो ग्रो होके एज अ प्लांट बड़ा सा ब्यूटीफुल प्लांट बन के बाहर निकले। और लेटेंट है यानी हिडन है, ऑब्वियसली जब सीड अंदर होता है सॉइल के तो वो छुपा हुआ होता है, ऊपर से दिखता नहीं है, जब पानी मिलता है उसको तब वो ग्रो होता है। तो वो यही चीज़ कह रही है कि जो सीड्स हैं जो छुपे हुए हैं सॉइल में, अनबॉर्न यानी अभी पैदा भी नहीं हुआ, अभी निकले भी नहीं है बाहर, भी ज़रा से भी अभी नहीं निकले, उन्हें भी किसकी ज़रूरत है, उन्हें भी मेरी ज़रूरत है, यानी किसकी, रेनफॉल की ज़रूरत है। तो जब मैं डिसेंड होंगी यानी प्रेसिपिटेशन के प्रोसेस से जब मैं नीचे आऊँगी तो मैं इन तक को पानी दूंगी, इन सीड्स तक को भी अंदर तक जाके पानी दूंगी ताकि वो बॉर्न हो जाए, यानी कि बड़े हो जाए और प्लांट निकले उनमें से। And forever by day and night I give back life to my own origin. Forever, अब फॉरएवर का मतलब यहाँ क्या है, कंटिन्यूस, यानी कि जो ये वाटर साइकिल की जो प्रोसेस है वो कंटिन्यूस है, यानी पहले एवेपोरेशन हुआ, फिर उसके बाद कंडेंसेशन हुआ, फिर यहाँ से प्रेसिपिटेशन हुआ, फिर वापस नीचे आए, पर्कुलेशन हुआ, फिर ग्राउंड वाटर में पानी वापस मिक्स हो गया, और फिर ये प्रोसेस चलती जा रही है, कंटिन्यूस प्रोसेस चलती जा रही है। तो मैं forever day and night, दिन रात मेरा ये जो प्रोसेस है ये चलता ही रहता है। I give back life to my own origin, मेरा ओन ओरिजिन, माई ओरिजिन यानी जहाँ से मैं पैदा हुई हूँ, जहाँ से मैं निकली हूँ। मैं कहाँ से पैदा हुई हूँ, यानी अर्थ कह रही है, रेनफॉल कह रही है मैं कहाँ से पैदा हुई हूँ, मैं अर्थ से पैदा हुई हूँ, यही यही मेरा ओरिजिन है यार, यानी कि यहीं से मैं शुरुआत शुरू हुई थी मैं। तो वो कह रही है I give back life to my own origin, यानी अपनी धरती पर आके ही वापस मैं लाइफ देती हूँ, यानी कि पेड़ पौधों को, प्लांट्स को, फ्लावर्स को, सबको लाइफ देती हूँ। हम इंसानों को जिससे पानी की ज़रूरत है, क्योंकि वी आर ऑल्सो थर्स्टी, हमें प्यास लगती है, तो अल्टीमेटली हमें किसकी ज़रूरत होती है, पानी की, और पानी हमें कहाँ से मिलता है, रेनफॉल से। तो वो यही कह रही है कि मैं वापस धरती पर आती हूँ और जो मेरी ओरिजिन है, जो मेरी बर्थ प्लेस है अर्थ, उसे फिर से लाइफ देती हूँ अपना ये प्रोसेस बार बार रिपीट करके। And make pure and beautify it, मैं पूरा सब कुछ वॉश कर देती हूँ अर्थ पे और उसको प्योर बना देती हूँ, यानी पूरा साफ सुथरा बना देती हूँ और सुंदर बना देती हूँ। जैसे कि फ्लावर आपको सुंदर दिख रहा है, ये फ्लावर कब ग्रो हुआ होगा, जब इसको प्लांट को पानी मिला होगा तब उसमें से बड निकली होगी और फिर ब्यूटीफुल सा एक फ्लावर निकला होगा। तो इसी तरह से प्योर और ब्यूटीफाई कर देती है पूरी अर्थ को। कौन? रेनफॉल।
For song issuing from its birth place after fulfilment, wandering wrecked और unwrecked duly with love returns. अब यहाँ पे फुलफिलमेंट का क्या मतलब है? फुलफिलमेंट का मतलब है टू फुलफिल करना, यानी किसी चीज़ को पूरी करना। वॉन्डरिंग का मतलब क्या है? वॉन्डरिंग का मतलब है टू ट्रैवल करना, पूरा ट्रैवल करना, पूरा घूमना। रेकेड और अनरेकेड का मतलब क्या है? It means whether cared for और नॉट केयर्ड फॉर, यानी चिंता भी, चिंता नहीं है और नहीं भी है, यानी कि कोई किसी ने आपको पसंद किया या नहीं किया, आपको चिंता नहीं है, you do not care for it. और यहाँ पे ये रेकेड और अनरेकेड वर्ड किस कॉन्टेक्स्ट में यूज हुआ है? It means it doesn't affect the rain nor the poet if someone listen to the rain और नॉट। ना यहाँ पे क्या बात हो रही है, यहाँ पे जो पोएट है वो अपने सॉन्ग को किससे कंपेयर कर रहे हैं? रेन से। अब पोएट को हम यहाँ पे सिंगर भी बोल सकते हैं क्योंकि वो एक सॉन्ग को कंपेयर कर रहे हैं, तो अभी हम पोएट को सिंगर भी साथ में बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो पोएट है यानी कि जो खुद सिंगर है वो अपने सॉन्ग को, अपने गाने को किससे कंपेयर कर रहा है? रेन से कंपेयर कर रहा है। और बोल रहा है कि जो सिंग, यहाँ पे अगर आप इस पिक्चर को देखें, ये जो सिंगर है, ये गाना कहाँ से स्टार्ट हुआ, सॉन्ग कहाँ से स्टार्ट हुआ? सिंगर से स्टार्ट हुआ, यानी कि सॉन्ग की बर्थ प्लेस क्या है? खुद सिंगर। फिर वो सिंगर जो है अपने सॉन्ग को आगे पब्लिश करता है, फिर वो गाना जो है बहुत सारे लोगों तक पहुंचता है, कॉन्सर्ट करता है, और सब लोगों को जब भी गाना उनका पसंद आता है तो सिंगर के पास, ये खुद सिंगर है, सिंगर के पास प्यार वापस आता है। किस फॉर्म में? अवार्ड्स के फॉर्म में, प्राइजेस के फॉर्म में, इस फॉर्म में जो प्यार है वापस सिंगर के पास आता है। तो ये इस, ये जो पूरा सिंगर की जो सॉन्ग की जो लाइफ साइकिल है वो कंपेयर करी गई है रेन से। कैसे कंपेयर करी है? यानी कि वो बोल रहे हैं कि जैसे कि ये जो सिंगर की लाइफ साइकिल है वैसे ही जैसे रेन जो है यहाँ से स्टार्ट हुई, जैसे गाना सिंगर से स्टार्ट हुआ तो रेन कहाँ से स्टार्ट हुई? अर्थ से, यानी कि अपनी बर्थ प्लेस से स्टार्ट हुई, ऊपर गई वाटर वेपर के फॉर्म में, क्लाउड्स बन गई कंडेंसेशन के प्रोसेस में, फिर जो एक्स्ट्रा पानी था वो प्रेसिपिटेशन के प्रोसेस के थ्रू वाटर ड्रॉपलेट्स बन के, यानी पानी की बूंदें बन के वापस अर्थ पे आया और वापस से ये चली, वापस से ये चली। तो वो ये बोल रहे हैं कि फुलफिलमेंट, यानी कि ये जो बर्थ प्लेस से मेरा जो सफ़र चालू हुआ है रेन का, वो फुलफिल कर रहा है, यानी मेरा एम पूरा कर रहा है। मुझे खुशी, मैं जो ब-, भर-, धरती पर आ रही हूँ, बारिश कह रही है मैं जो धरती पर आ रही हूँ अपनी खुशी के लिए आ रही हूँ, रेकेड और अनरेकेड मुझे कोई फ़र्क नहीं करता कि कोई मुझे पसंद कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मैं तो जो कर रही हूँ मैं अपनी खुशी के लिए कर रही हूँ। वॉन्डरिंग यानी पूरा ट्रैवल करके, पूरा वो कंटिन्यूस साइकिल प्रोसेस घूम के आ रही हूँ, तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
Duly with love returns, प्यार मेरे पास लव रिटर्न्स के थ्रू आता है। जब कुछ लोग कहते हैं कि वाह बारिश की बूंद आई, कितना अच्छा लगा, ठंडी ठंडी बारिश, तो ये जो प्यार है मेरे पास इस फॉर्म में रिटर्न होके आता है। हो सकता है कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं कि बारिश पसंद नहीं है, अरे कीचड़ हो रही है, अरे गंदगी हो रही है। तो रेन कहती है कि मुझे इन बातों से कोई केयर नहीं है, कोई मतलब नहीं है, कोई लोग मेरे बारे में फिक्र करें नहीं करें मुझे मतलब नहीं है, पर मेरे पास प्यार रिटर्न आएगा उन लोगों की तरफ से जो मेरे, मेरे रेनफॉल को पसंद कर रहे हैं। तो एग्जैक्टली सिंगर के साथ भी ऐसा है, सिंगर को, सिंगर का गाना पूरा वॉन्डर कर रहा है, पूरा वॉन्डर कर रहा है, यानी पूरा ट्रैवल कर रहा है कि पहले सिंगर ने गाना गाया, फिर उसको कंपोज किया, फिर बहुत सारे लोगों तक घूम के ट्रैवल करके पहुंचा। और हो सकता है इस बीच में यहाँ पे कुछ लोगों को इस इस सिंगर का सॉन्ग पसंद आया भी होगा, किसी को नहीं भी आया होगा उसका सॉन्ग पसंद। तो वो ये कह रहे हैं कि मुझे मुझे फिक्र नहीं है, I do not care कि whether the person has like my song और नॉट, बट जिन्होंने पसंद किया होगा उनकी वजह से मेरे पास लव रिटर्न होके आएगा, in the form of prizes, in the form of cash prize हो सकता है, in the in the form of awards. Yes, तो यहीं पे वो पूरी चीज़ बोली जा रही है। यहाँ पे सॉन्ग यानी कि जो सॉन्ग है उसको किससे कंपेयर हो किया जा रहा है, रेन से कंपेयर किया जा रहा है। और सॉन्ग किसका है, सॉन्ग किसका है, सॉन्ग सिंगर का है। Okay, so here we come to an end with the explanation of the poem. अब हम कवर करते हैं सारे लिटरेरी डिवाइसेस जो पूरी पोम में हैं। अब फर्स्ट लिटरेरी डिवाइस कौन सा आता है, पर्सोनिफिकेशन। मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि जो टाइटल है, पोम का जो टाइटल है वही पर्सोनिफिकेशन है। पर्सोनिफिकेशन यानी किसी नॉन लिविंग चीज़ में किसी ह्यूमन एस्पेक्ट या ह्यूमन क्वालिटी को जब आप कंपेयर करते हो या उससे, उससे, उससे ज्वाइन करके बताते हो तो उसे हम पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। The poet use the non living thing as a living thing in the poem. और वो क्या लाइंस थी, I am the poem of the earth said the voice of the rain. अब पोम कह रही है, रेनफॉल कह रही है कि मैं अर्थ की पोएम हूँ, और वो क्या कह रही है, और वो क्या कह रही है, वो ये कह रही है कि मेरी वॉइस है ये, और वॉइस तो इंसानों की होती है, और रेनफॉल का क्या होता है, साउंड होता है। तो यहाँ पे पोएट ने पर्सोनिफिकेशन यूज़ किया। सेकंड जो है हमारा लिटरेरी डिवाइस जो यहाँ पे यूज़ हुआ है वो है मेटाफर। मेटाफर यानी कि जब दो चीज़ों को कंपेयर किया जाता है और किन बेसिस पे, यानी इन दोनों चीज़ों की क्वालिटीज़ को आपस में कंपेयर करते हैं, उसे हम कहते हैं metaphor. An indirect comparison between the qualities of the different things is known as metaphor. अब कौन सी ऐसी लाइंस हैं जहाँ से पता चलता है कि दो चीज़ों की क्वालिटीज़ को आपस में कंपेयर किया है, तो लाइंस हैं I am the poem of the earth. अब यहाँ पे कौन किससे कंपेयर कर रहा है, rain is being compare to the poem. Rain किसको रेन को किससे कंपेयर किया है, इस पोएम से, यानी कि रेन जो है वो धरती की कविता है। जैसे रेन धरती की कविता है वैसे पोएम भी धरती की कविता है। तो बस रेन को यहाँ पे पोएम से कंपेयर किया गया है।
थर्ड यहाँ पे जो यूज हुआ है वो है हाइपरबोल। हाइपरबोल यानी कि एग्जैजरेटेड स्टेटमेंट्स, वो स्टेटमेंट्स या वो लाइंस पोम में जिसमें एग्जैजरेशन दिख रहा है, यानी कि कोई ऐसी बात जो बढ़ा चढ़ा के बोली जा रही है, उस लाइन से आपको पता चल रहा है कि किसी ने बहुत बढ़ा चढ़ा के बोला है, उसे हम कहते हैं हाइपरबोल। अब कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो यूज हुए हैं पोम में जो हाइपरबोल है? तो वर्ड्स हैं बॉटमलेस सी। अब सी यानी समुद्र बहुत डीप होता है मालूम है, पर कहीं ना कहीं एक पॉइंट पे जाके तो कोई बेस या कोई बॉटम होगा ही उसका। लेकिन यहाँ पे तो क्या बोल दिया, बॉटमलेस सी, बॉटम होता ही नहीं है, तो ये तो इम्पॉसिबल चीज़ हो गई, तो, तो बढ़ा चढ़ा के बोल दिया। तो bottomless sea is a hyperbole. And last personification, uh, last, uh, literary device from this poem is imagery. Imagery यानी विजुअल डिस्क्रिप्शन ऑफ समथिंग, यानी कि imagery comes from a word imagination. जब आप पोम रीड करते हो और कुछ ऐसी लाइंस को रीड करते हो जिसको रीड करते करते आप अपने दिमाग में इमेजिन करने लगे हो कि हाँ ऐसा हुआ था, फिर ऐसा हुआ था, पूरा आप अपने दिमाग में उसको इमेजिन कर सकते हो, तो उन लाइंस को हम इमेजरी कहते हैं। तो कौन सी ऐसी वर्ड्स हैं यहाँ पे, जो वर्ड्स हैं, हैं सॉफ्ट फॉलिंग शावर। जो फर्स्ट लाइन में वर्ड्स लाइंस में यूज़ हुआ था कि सॉफ्ट फॉलिंग शावर। जब मैं बोलती हूँ सॉफ्ट फॉलिंग शावर तो आप अपने माइंड में इमेजिन कर सकते हो कि धीरे धीरे छोटे छोटे शावर के जैसे पानी की बारिश की बूंदें आपके चेहरे पे आ रही हैं, आपको बहुत अच्छा लग रहा है, आप बहुत इंजॉय कर रहे हो और आपके हाथ पूरे पानी की बूंदों से भर गया है, तो आप इस चीज़ को इमेजिन कर रहे हो। तो दैट मीन्स इमेजरी नाम का ये लिटरेरी डिवाइस आपकी इस पोम में यूज़ किया गया है। So children, with this we come to an end of the explanation of the chapter, introduction of the chapter और सारे important जो poetic devices use हुए हैं वो हमारे cover हुए हैं। और next video में हम इस chapter की summary cover करेंगे और important question, comprehension question and answers use करेंगे। Till then, stay safe and bye bye.